स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel bio point में। सीबीएसई की हर एक विश्वसनीय अपडेट के लिए आप Bio Point चैनल से जुड़े हैं और हमारा वादा है कि हम आपको कभी भी मिसलीड नहीं करते हैं, आप तक सही जानकारी पहुंचाते हैं। तो आज के वीडियो में हम बात करेंगे सीबीएसई रिजल्ट के अपडेट की और साथ ही में आपको बताएंगे कि अब स्कूल में 15 से 18 साल तक के बच्चों के लिए वैक्सीनेशन जरूरी हो गया। सीबीएसई ने एडवाइजरी जारी करके क्या बताया सीबीएसई रिजल्ट के बारे में, टर्म टू के सिलेबस के बारे में और कोविड वैक्सीनेशन को लेकर के। आपको बता दें कि सीबीएसई ने नोटिस जारी करते हुए सभी स्कूलों को निर्देश दिया है कि 15 से 18 साल तक के जो भी बच्चे हैं, it means eleventh and twelfth के बच्चे, जल्द से जल्द अपना कोविड का रजिस्ट्रेशन करके वैक्सीन की डेट सुनिश्चित कर लें और समय पर वैक्सीन लगवा लें। बच्चों को कोवैक्सीन की डोज लगेगी। बच्चों को यहाँ पे ध्यान देना है कि आपको स्लॉट बुक करने के लिए cowin ऐप ओपन करना है। cowin ऐप को स्मार्टफोन, कंप्यूटर या लैपटॉप के माध्यम से ओपन किया जा सकता है। आप स्टूडेंट को बता दें कि आप अपने स्कूल के आईडी कार्ड, आधार कार्ड और Class 10th की मार्कशीट के अनुसार अपनी स्लॉट को बुक कर सकते हैं। सबसे पहले सिलेबस को लेकर के फैल रही हैं अफवाहें, इसको लेकर के जानकारी बोर्ड ने दी है कि टर्म टू बोर्ड एग्जाम की डेट अभी भी कोई सुनिश्चित नहीं है। It means board ने साफ कर दिया कि अभी बोर्ड के द्वारा कोई भी फैसला बोर्ड टर्म टू एग्जाम के लिए नहीं किया गया है। टर्म टू एग्जाम के सिलेबस को लेकर के बहुत बड़ी अफवाह आ रही है कि टर्म टू के एग्जाम के लिए सिलेबस में बदलाव किया गया है, लेकिन बोर्ड ने कहा कि अभी भी बोर्ड ने पैटर्न में कोई बदलाव करने का फैसला नहीं किया है। आपको बोर्ड की आधिकारिक वेबसाइट पर सूचना उपलब्ध कराई जाएगी। सीबीएसई ने टर्म फर्स्ट एग्जाम के रिजल्ट को लेकर के कहा कि बोर्ड एग्जाम के रिजल्ट को जारी करने की तैयारियां होने लगी हैं। जैसे ही कोई अपडेट आएगा उसे सीबीएसई की ऑफिशियल वेबसाइट पे अपलोड किया जाएगा। आपको हमारे यूट्यूब चैनल पे भी उसकी सबसे पहले सूचना मिलेगी, तो किसी अफवाह के चक्कर में ना पड़ें। जैसा कि आप सीबीएसई का लेटर देख रहे हैं, पहली तो अपडेट ये है कि आप कोविड का रजिस्ट्रेशन करा के वैक्सीनेशन करें, अपने को सुरक्षित करें, अपने को प्रोटेक्ट करें। ये सबसे इंपॉर्टेंट है कि आप कोविड का रजिस्ट्रेशन करा करके कोवैक्सीन की डोज जरूर लें। ये आपके लिए एक उत्साह के जैसा होना चाहिए। आप सभी बच्चे सुरक्षित रहें, ऐसा Bio Point चैनल आपसे आग्रह करता है कि आप सभी जो है कोविड का वैक्सीन जरूर लें। दूसरा, टर्म टू बोर्ड एग्जाम को लेकर के सिलेबस की कोई जानकारी अभी तक सीबीएसई के ऑफिशियल वेबसाइट पर नहीं आई है। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि टर्म फर्स्ट का जो रिजल्ट है उसको सीबीएसई के ऑफिशियल वेबसाइट पर जारी किया जाएगा। अभी रिजल्ट को लेकर के काम चल रहा है। जैसे कि अफवाहें चल रही हैं कि जनवरी के दूसरे सप्ताह में रिजल्ट आ सकता है, तो मे बी ये पॉसिबल है कि जनवरी के दूसरे सप्ताह में रिजल्ट जारी हो सकता है, लेकिन अभी सीबीएसई की ओर से ऑफिशियल कोई जानकारी नहीं उपलब्ध कराई गई है। जैसे ही कोई ऑफिशियल जानकारी आएगी उसे Bio Point चैनल पर सबसे पहले अपडेट किया जाएगा। जैसा कि आपका प्यार, विश्वास और भरोसा Bio Point के साथ बना रहा है, ऐसे ही Bio Point आपको निराश नहीं करेगा। सीबीएसई के हर एक अपडेट से रूबरू कराता रहेगा। चैनल में आपका बने रहने के लिए सहृदय से धन्यवाद।